नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का केलांजल टाइम्स पर और मैं हूँ आपके साथ सपना ठाकुर आए रुख करते हैं गुमला की खास खबर की ओर जो गुमला सदर थानिशेत्र के कुमबा टोली भठा खोईर तेल गाउं में गुरुवार को सिवल निवासी धनवीर मुंडा के 42 वर्षे पतनी सुनीता औराओं के शब को कवजम लेकर पंच नामा करते हुए सदर अस्पतार में पोस्ट मॉटम कराकर पती को सौप दिया गया जिसके बाद धनवीर शब को एम्बुलेंस से लेकर गुरुवार की देर शाम अपने पैत्रिक गाउं सिवल पहुचा जहां पर परिजनों और ग्रामीनों द्वारा पतनी की हत्या कर शब लाने से आक्रोशित हो उठे और उसकी धुनाईश शुरू कर दी जिसके बाद गाउं में शब को उतरने नहीं दिया और इसके बाद ही देर रात शब को लेकर सदर थाना लोटा वहीं इधर पुलिस द्वारा बनाए गए पंचिनामा में सर में चोट लगने की वज़े से मृति होना बताया गया है जबकि धनवीर ने बताया कि नशे की हाल अधि शुनीता नहीं कहां है अधी वाड़ी चाटोलि तौर घर कहां है मोर्शीविल तो इकन मौत कई से हला है अधिर हाग सेखन मार ध्रकली कर देलो उकाबाद धन्टा से माल ने ने डंटा से नी माहर हो तो का साम चाहिए मालने काची से माल देलो तो भीत कि अधर भीत म में लई गिला उक्रे से मोफ होगे हां मोथ होगे नाम कर सुनी कहिया मत्तव हैं कई लाठ वजय क्या रइता है कि आषदे करिए साम पर पूस्वाटम लेग रहे हैं तो घर लेगार लेग रहे ही सेखन फिर वापास तो कहा का लेगा और वो का मारा था जाओ लाए इस सिवील में काले मतलब अच्छा तो से लहिया नहीं नहीं होई तो तो फिर निरलास के दफन नहीं करें देलें का चीज दफन नहीं देलें उकरबात ऐसे तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें केलांचल टाइम्स